दोस्तों स्वागते हैं आप सभी का अमारे चैनल Tech Yo Help में दोस्तों आज की इस विडियो में हम बात करने वाले हैं कि MyZio App में Bank Account एड कैसे करें जिया दोस्तों अगर आप भी MyZio App यूज करते हैं और दोस्तों आप जो है MyZio Application में अपनी वेंक को add करना चाहते हैं चाहे दोस्तों आपके कोई सी भी बैंक है जैसे कि पेटियम वैंक या INCSI या या दोस्तों आपका जो कोई भी आपके वैंक है आप शको add करना चाहते हैं लेकिन आपको नहीं पता is कि माइस जो application में किस तरह से जो है वैंक को add किया जाता है और कैसे आप जो इसमें आप अपनी API ID create कर सकते हैं तो अगर आप भी चारना चाहते हो तो उस वीडियो को शुरू से end तक देखेगा और दोस्तों का चैल पर पहली बारा है जो आपको subscribe नहीं किया है तो प्लीज यार चैल को subscribe कर लिजेगा और जो साथ में गंटी वाला बटन है इसको भी प्रेस कर लिजेगा क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना सीतरे की काम के उंटरस्टे वीडियो लाती रहते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों यहां पर जो है आपको सबसे पहले आपको माईजी अप्रिकेशन को डाउनलोड कर लेना है इसमें आपको पना जीओ नम्मर डालके इसमें पर ने के पाद में आपको इसको ओपिन करना है झाल करने के बाद में आपको सामनी यहां पर इस प्रकार का पर फीज करेंगे तो यहां पर यहाँ पर UPI option पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको let's get start पर क्लिक करना है इतना करने के बाद में आपको यहाँ पर select bank registered with my number जिस bank में आपको my number link है वो bank आपको यहाँ से select कर लेनी है जो भी आपकी bank है वो आप यहाँ पर उपर search भी कर सकते हैं या दोस्तों आपको यहाँ search क तरीके से अपने जो है myzio app में bank add कर पाएंगे तो दोस्तों अब यहाँ से आप जो है कोई भी transaction कर सकते हैं अगर आप किसी को पैसे ट्रांसपर करना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसान तरीकी से यहाँ से आप जो है पैसे भी भी भेस पाएंगे और दोस्तों यहाँ जो ह तब तक लिए जहन बंदे वात्रम धन्वाल